T20 वर्ल कप जीतने के बाद भारती टीम स्वधेश लोटी भारत पहुंचने के बाद सभी क्हिलाडियों ने भारत के प्रधानमंत्री नरिंद्र मोदी से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान खिलाडियों ने प्रधान मंत्री के संग फोटोस भी किछवाई और बातचीत भी गी इस दौरान भी मोदी ने भारती टीम के कप्तान रोहिच शर्मा से एक ऐसा सवाल पूछ लिया जिसे सुनकर रोहिच शर्मा भी मुस्कुरा दिये दरसर नरिंद्र मोदी ने रोहिच शर्मा से पूछा कि मिट्टी का स्वाद कैसा था बतादे कि भारती टीम ने जब विश्व कप को अपने नाम कर लिया तब रोहिच शर्मा खुसी से बीश्ट की तरफ गए और वहां से मिट्टी का एक टुकड़ा उठा कर खाया यह वीडियो आई सीसी ने अपने सोशल मीडिया पर शेयर किया इसके बाद यह वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हुए इसी को लेकर प्रिधान मंतरी नरिंद्र मोदी ने रोहिच शर्मा से यह सवाल किया कि रोहिच शर्मा ने पीच की मिट्टी खाने को लेकर जबाब दिया कि उसे स्पीच हमें ट्रोफी दिलाई मैं उसका स्वाद लेना चाहता था। ICC ने जब इस वीडियो को अपने सोसल मीडिया पर शेर किया था तब उन्होंने कैप्शन में लिखा था कि जीवन भर्याद रहने बाला पर। पता दे कि रोहिट शर्मा की कप्तानी ने भारत को तीन बार ICC टूर्नामेंट के फाइनल में पहुंचा और आखिर में ट्रोफी भी दिला दी।